नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का पी के एजुकेशनल यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे HP SET 2020 का जो एग्ज़ाम हुआ था उसके फर्स्ट पेपर की। जैसे कि आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख रहे हैं, general paper on teaching and research aptitude paper first, HP जो सेट का ये पेपर है और 2020 का जो है QUESTION PAPER मैं आपको यहाँ पे बताने जा रहा हूँ और साथ में उसके ऑप्शनल आंसर भी बताऊंगा। तो दोस्तों मेरे साथ वीडियो के अंत तक बने रहे। वीडियो पसंद आए जरूर वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोग तक शेयर करें। साथ ही साथ अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। देखिए सबसे पहले तो मैं ये बता दूँ, ये जो पेपर होता है वो होता है कॉलेज और यूनिवर्सिटी लेवल पे जो क्या है, आप अगर, अगर टीचिंग करना चाहते हैं उसके लिए जो है ये क्या है मिनिमम एलिजिबिलिटी के लिए जो क्या है एस सेट का जो एग्ज़ाम जो है वो कंडक्ट करवाया जाता है। इसमें जो है वो आपको दो पेपर जो है आपको मतलब आपसे लिए जाएंगे, पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड। पेपर फर्स्ट जो है आप जनरल पेपर होगा सबके लिए, मतलब कॉमन रहता है ये टीचिंग एंड रिसर्च एप्टीट्यूड। और सेकंड जो पेपर जो रहेगा उसमें, उसमें जो है आपका जो है वो सब्जेक्टेड होगा, जो भी आपका सब्जेक्ट है जिसमें आपने पीजी किया हो या जिस भी सब्जेक्ट में जो है आप फॉर्म भरते समय जो क्या है वो अप्लाई करेंगे। तो देखिए दोस्तों इसका जो QUESTION PAPER है वो मैं आपको सामने यहाँ पे जो है वो बताने जा रहा हूँ 2020 का। तो देखिए किस किस तरह के जो क्या है वो क्वेश्चन पूछे गए थे। सबसे पहले यहाँ पे जो है वो पैराग्राफ था। पैराग्राफ जो है इसमें पांच जो क्वेश्चन जो है वो पैराग्राफ से रहे थे। तो इसमें जो है अब यहाँ पे मैं पैराग्राफ तो नहीं पढ़ूंगा, जो है आपको मैं दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप जो है स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। पैराग्राफ पढ़ने अगर मैं लग जाऊँ तो हमारा जो वीडियो है वो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। डायरेक्टली मैं आपको यहाँ पे क्वेश्चन दिखाता हूँ और डायरेक्ट उसके क्या जो है आपको मैं ऑफिशियल आंसर बता रहा हूँ। तो देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट था, उपयुक्त गद्यांश के अनुसार निम्नलिखित में से क्या वैकल्पिक पूरक शिक्षण सामग्री तैयार करने के कारणों की ओर इंगित करता है। तो इसका जो राइट आंसर था वो था ए, ए और बी, ए और बी, यानी कि ए और बी कुछ शिक्षार्थियों को डिजिटल संसाधनों तक पहुंच नहीं हो सकती। कोविड नाइन्टीन महामारी की घटना, यानी कि ये जो मतलब पैराग्राफ है वो कोविड नाइन्टीन जो हमारा जो इस टाइम महामारी चली हुई है उसी से जो क्या है ये पूछा गया था। क्वेश्चन नंबर सेकंड जो है वो भी इसी पैराग्राफ से था। अधिगम प्र-, प्रतिफलों पर आधारित पाठ्यक्रम के क्रियान्वयन हेतु आवश्यक मांग है। तो इसका जो राइट आंसर जो था वो था बी, लक्षित अधिगम सामग्रियों का विकास। आप जो है वीडियो को रोक सकते हैं और पैराग्राफ की जो है स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इसको ध्यान से पढ़ के जो क्या है आप खुद जो है हल करने की कोशिश कर सकते हैं और फिर उसके बाद जो क्या है आप यहाँ पे राइट आंसर देख सकते हैं जो मैं कि मैं यहाँ पे बता रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर थर्ड जो है पूरक या वैकल्पिक एकेडमिक शिक्षण सामग्री के प्रावधान से अपेक्षित है। तो इसका जो राइट आंसर था वो था बी, केवल बी, सी और डी, बी, सी और डी। छात्रों को सीखने के स्तर में सुधार, विविध शिक्षार्थियों की पहुँच में वृद्धि और गुणवत्ता को बढ़ावा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर था, पूरक या वैकल्पिक एकेडमिक अधिगम सामग्री की तैयारी के लिए पूर्व आवश्यकता है। क्या पूर्व आवश्यकता है? हॉटस्पॉट की पहचान करना। फिर नेक्स्ट जो था question number five, N C E R T द्वारा प्राथमिक कक्षाओं के लिए पूरक या वैकल्पिक अल्टरनेटिव जिसको बोलते हैं एकेडमिक अधिगम सामग्री को कब तैयार करने को कहा गया है? ये कहा गया है दिसंबर दो हज़ार बीस बीस को। नेक्स्ट जो है क्वेश्चन नंबर सिक्स था, गैर मौखिक संप्रेषण में शामिल नहीं है। गैर मौखिक संप्रेषण में शामिल नहीं है, उसमें जो शामिल नहीं है वो है शब्द, हाव भाव, चुप्पी और अभिव्यंजना। ये जो सब क्या है मौखिक संप्रेषण के प्रकार है, लेकिन ये जो है वो गैर मौखिक उसमें आता है। नेक्स्ट है, एक संदेश की सामग्री को प्रभावित करने वाले फिल्टर कहाँ होते हैं? इसके जो फिल्टर जो होता है वो होता है श्रोता के मन में। इसका जो राइट आंसर है वो सी है, श्रोता के मन में होता है ये जो फिल्टर जो होता है। देखिए ये जो पेपर है फर्स्ट पेपर जो है वो उसमें जो क्या है आपसे जो है टोटल फिफ्टीन जो क्वेश्चन है वो पूछे जाते हैं और प्रत्येक जो क्वेश्चन है वो दो मार्क्स का होता है, यानी कि हंड्रेड मार्क्स का जो है पेपर फर्स्ट आपका रहता है। और सेकंड में जो है आपका सब्जेक्ट जो होगा उसमें हंड्रेड क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे और दो मार्क्स के हो गए और दो सौ मार्क्स का होगा, यानी कि टोटल जो है वो तीन सौ मार्क्स है। तीन सौ मार्क्स में से जो क्या है टॉप जो मतलब सिक्स परसेंट जो रहता है, यानी कि उनको क्या है वो एच पी सेट जो है वो क्वालिफाइड माना जाता है। यानी कि सेम जो है यू जी सी नेट वाला जो क्या है पैटर्न इसमें क्या है चल रहता है, प्रोसीजर सेम टू सेम है बिल्कुल, रिजल्ट बनाने का भी और एग्ज़ाम का पैटर्न का भी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट, व्यापक स्तर पर अत्यधिक लोगों को जानकारी प्रदान करने आया या आदान प्रदान करने को कहा जाता है, इसको कहा जाता है जन संप्रेषण, मास कम्युनिकेशन। फिर क्वेश्चन नंबर नाइन था, निम्नलिखित में से क्या प्रभावी कक्षा संचार की विशेषता है? प्रभावी कक्षा संचार की विशेषता क्या है? वो है नियोजन, प्लानिंग जो है अगर अच्छी होगी तो क्या है जो कम्युनिकेशन जो है वो क्या है इफेक्टिव होगा क्ला, क्लास के अंदर। तो नेक्स्ट है सोशल मीडिया के दो उभरते महत्वपूर्ण नैतिक पहलू जो है वो क्या है, पारदर्शिता और प्राइवेसी। ये जो क्या है आजकल ज़्यादातर क्या है देखने में ज़्यादातर मतलब आते हैं, तो ये जो क्या है सोशल मीडिया के जो क्या है उभरते नैतिक पहलू है। क्वेश्चन नंबर इलेवन जो था वो संख्या ज्ञात कीजिए जो स्वयं में तेरह बार जोड़ने पर एक सौ बारह प्राप्त होता है। तो ये जो ऐसी संख्या जो आएगी वो आएगी आठ।
एट जो हमारे पास आएगा वो आंसर आएगा। श्रृंखला zero one one two three five eight thirteen का उदाहरण है, कौन सी संख्या का उदाहरण इस तरह से मतलब कि कौन सी श्रेणी जो है हो, होती है। तो अंक गणितीय भी नहीं है, ज्योमेट्रिक भी नहीं है और सम विषम श्रेणी भी नहीं है। ये जो है वो है फिबनेस फिबनेसो श्रेणी। तो इसका राइट आंसर जो है वो बी था। श्रृंखला में अगला नंबर चुने, अगला नंबर आपको यहाँ पे चुनना था। तो ये पे देखिए यहाँ पे four nine twenty five forty nine one two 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 one one six nine, यानी कि दो दूना चार, तीन तीन नौ, पंद्रह पंद्रह पच्चीस, सेवन गुना seven forty nine, eleven one twenty one, eleven गुना इलेवन वन ट्वेंटी वन, फिर है थर्टीन गुना थर्टीन, यानी कि इसको यहाँ पे क्या करना था, मल्टीपल करना था। तो इसके बाद जो है अगर आप यहाँ पे जो है सत्रह से आएगा वो आएगा टू एटी नाइन। तो इसका राइट आंसर जो था वो था बी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, निम्नलिखित संख्याओं में कितने ऐसे सम संख्या है जिनके ठीक पहले विषम संख्या है परंतु तुरंत बाद जो है वो सम संख्या नहीं है। तो ये आपको यहाँ पे देखना था। तो ऐसी संख्या जो आएगी वो आएगी तीन, जब आप इसको गौर से देखेंगे। एक कक्षा के विद्यार्थी एक पंक्ति में खड़े हैं, दोनों सिरे से अमित उन्नीसवां है, तो कक्षा में कितने विद्यार्थी हैं? दोनों सिरे से क्या है, अमित का नंबर जो क्या है उन्नीसवां है, तो कितने भाई जो क्या है वो टोटल कितने हो गए, तो टोटल जो हमारे पास हो गए वो हो गए थर्टी सेवन। क्यों, यहाँ देखिए अठारह इधर से हो गए, अठारह इधर से हो गए, अठारह अठारह हो गए, तो उन्नीसवां यहाँ पे जो क्या है ये अमित है। तो ये कौन सा वो कितने हुए टोटल, अठारह प्लस अठारह छत्तीस और एक हुआ ये बराबर है थर्टी सेवन। तो इस तरह से जो क्या है इसका आंसर आएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, नीचे दो कथन और निष्कर्ष दिए गए हैं। सभी धार्मिक व्यक्ति भावात्मक है, जॉर्ज एक धार्मिक व्यक्ति है। निष्कर्ष थे जॉर्ज भावात्मक और इमोशनल है। सभी भावनात्मक व्यक्ति जो है वो धार्मिक होते हैं, सभी व्यक्ति धार्मिक है और कुछ धार्मिक व्यक्ति भावात्मक नहीं होते। तो इसका जो राइट आंसर जो था वो था केवल ए, यानी कि जॉर्ज जो क्या है भावात्मक और इमोशनल है। Question number seventeen blood relation से था। ए बी की बहन है, एफ जी की पुत्री है, सी बी का भाई, ए, सी बी की माँ है और डी सी का पिता है, ई डी की माँ है। तो ए डी ए का डी से क्या संबंध है, तो ये जो आएगा वो आएगा पोता नातिन का, पोती नातिन का, सॉरी पोती नातिन का जो है संबंध इनके बीच पाया जाता है। नेक्स्ट जो है क्वेश्चन नंबर एटीन, धूम्रपान स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, सिगरेट के पैकेट में छपी एक चेतावनी है। इस कथन में निम्न में से कौन सी पूर्व धारणा अंतर्हित है, मतलब कौन सा अनुमान जो क्या है आप लगा सकते हैं इससे। तो केवल इसका जो आंसर होगा वो होगा केवल टू, यानी कि लोग चेतावनी का ध्यान रखते हैं।
शब्द Indian I N D I A N में कितने अक्षरों की स्थिति अपरिवर्तित हो रहती है जब उन्हें अंग्रेजी वर्णमाला क्रम में व्यवस्थित किया जाता है? तो ऐसे जो लेटर्स है वो दो रह गए, जिसका राइट आंसर जो है बी होना था। जैसे एंथ्रोपोलॉजी का संबंध मनुष्य से है, उसी तरह एथोलॉजी का संबंध किससे है? आंसर की में जो है वो जो है वो पोयम से दे रखा है, कविताओं से दे रखा है, लेकिन जो एंथ्रोपोलॉजी जो है वो study of flowers and flowering की जो प्लांट्स की जो क्या है वो स्टडी होती है। पर पता नहीं आंसर की वालों ने कुछ इसी तरह का दिया, तो मैं आपको वही आंसर यहाँ पे जो है वो बता रहा हूँ। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, आंकड़ों के समूह के केंद्र को प्रदर्शित करने वाले माप जो परिणाम के बढ़ते या घटते क्रम में व्यवस्थित है वो क्या कहलाता है? वो कहलाता है केंद्रीय प्रवृत्ति के माप, centre tendency measure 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 of centre tendency के जो माप होते हैं वो क्या है, जो माध्य को निकालने के लिए वो क्या है वो प्रयोग में लाया जाता है। फिर एक गुणों के आधार पर आंकड़ों का वर्गीकरण को क्या कहा जाता है? गुणों के आधार पर जो है वो कहा जाता है गुणात्मक, यानी कि क्वालिटेटिव क्वालिटेटिव क्लासिफिकेशन। इनमें से कौन सा गौण डेटा का सबसे अच्छा विवरण है? गौण डेटा का विवरण जो है साधारण डेटा, प्राथमिक डेटा, प्राथमिक डाटा ये नहीं है, तो इसका जो राइट आंसर है वो है बी, विद्यमान डाटा। विद्यमान डाटा होता है सेकेंडरी डाटा, यानी कि जो हमारे विद्यमान हमारे पास पहले से क्या है ऑलरेडी हमारे पास है उसको क्या है विद्यमान डाटा। और सेकेंडरी डाटा कौन सा? सेकेंडरी डाटा भी वही होता है जो क्या हमारे पास ऑलरेडी जो क्या है कलेक्ट किया होता है, किसी और ने किया कलेक्ट किया होता है और हम क्या है उसी को क्या है वो मतलब एकत्रित कर रहे हैं तो उसको हम सेकेंडरी डाटा कहते हैं। यानी कि जो पहले से विद्यमान डाटा है वो क्या है गौण डाटा, यानी कि गौण डाटा जो कहा जाता है वो क्या जाता है सेकेंडरी डाटा को। तो इसका राइट आंसर बी होना था। फिर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी फाइव जो है वो पैराग्राफ यहाँ पे टेबल दे रखा है आपने, डी आई दे रखा है, डाटा इंटरप्रिटेशन। तो ये मतलब बड़ा इजी था, बड़ा बहुत इजी मतलब डाटा इंटरप्रिटेशन से जो क्या क्वेश्चन पूछे गए थे। मानकी विषयों में सभी स्कूलों को कुल मिलाकर पास प्रतिशत कितना, मानव की विषयों में जो है आपने पास प्रतिशत ज्ञात करना था, तो ये जो क्या है एटी एट आएगा। फिर ट्वेंटी फाइव में जो है निम्न कथनों में से सही कथन का चुनिए, तो आपने क्या है इसको टेबल्स को देखना था आपने यहाँ से ध्यान से, और फिर यहाँ पे जो क्या है कुछ मतलब ए बी सी डी करके यहाँ पे जो है ऑप्शन दे रखा है, तो इसका जो राइट आंसर आएगा वो आएगा सी, वाणिज्य विषय में स्कूल डी का पाँच प्रतिशत स्कूल बी के पाँच प्रतिशत से अधिक है, यानी कि ये सही है, बाकी ये जो क्या है ये सब गलत है। तो इनमें से आपने क्या है सही का जो क्या है वो ऑप्ट करना था। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स जो है शिक्षकों के लिए राष्ट्रीय डिजिटल बुनियादी ढांचा प्रदान करने वाला कौन सा पोर्टल शिक्षक दिवस 2017 को लॉन्च किया गया है? ये जो क्या है 2017 को जो लॉन्च किया गया है वो किया गया है दीक्षा।
पोर्टल। फिर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन था, कंप्यूटर प्रोग्राम में त्रुटि को दर्शाता है। कंप्यूटर प्रोग्राम में जो त्रुटि को दर्शाता है वो जो कहलाता है वो कहलाता है बग, बी यू जी, यानी कि आंसर बी जो क्या है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट जो था वो था निम्नलिखित में से कौन सा डोमेन सरकारी शिक्षण संस्थानों के लिए उपयोग किया जाता है। सरकारी शिक्षण संस्थानों में ये जो क्वेश्चन है वो मैक्सिमम जो स्टूडेंट है वो गलत कर गए थे। तो देखिए इसका जो राइट आंसर जो होगा वो होगा C A C dot in, A C dot in, ये इसका जो है राइट आंसर होगा। एजुकेशनल अगर खाली शैक्षणिक होता है तो उसके लिए ई डी यू होता है, लेकिन यहाँ पे जो क्या है डोमेन सरकारी शिक्षण संस्थान भी जो क्या है सरकारी, सरकारी भी साथ जुड़ा हुआ है, तो इसमें क्या है ए सी डॉट इन जो क्या है डोमेन का जो क्या है वो प्रयोग किया जाता है। इनमें से कौन एक गूगल एप्लीकेशन नहीं है, गूगल एप्लीकेशन नहीं है पूछा गया था। तो देखिए यहाँ पे जो क्या है ब्लॉगर भी है, ब्लॉगर भी एक गूगल की सेवा है, जैम बोर्ड भी है, क्लासरूम भी है। तो जी टॉक जो क्या है एक ऐसी एप्लीकेशन है जो क्या है गूगल की नहीं, गूगल की नहीं है, तो इसका राइट आंसर ए होना था। क्वेश्चन नंबर थर्टी, उपयोगकर्ता की वरीयताओं को पहचानने और नज़र रखने के लिए कुछ वेबसाइटों द्वारा उपयोगकर्ताओं के कंप्यूटरों पर संग्रहित एक छोटी टेक्स्ट फाइल को क्या कहा जाता है? इसको जो कहा जाता है वो कहा जाता है कुकीज़। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन जो था वो था इन्वायरमेंट स्टडी से जो हमारा वो था क्योटो प्रोटोकॉल के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है, कौन सा सही नहीं है। तो देखिए यहाँ पे ए था इसे 1997 में अपनाया गया था, ये बिल्कुल सही है। इसमें उत्सर्जन को कम करने का दायित्व विकासशील देशों पर डाला गया, ये गलत है। इसका लक्ष्य वायुमंडल में ग्रीन हाउस की सांद्रता को कम करना था, ये भी सही है। यह कानूनी तौर पर बाध्यकारी संधि है, ये भी सही है। अब बी जो क्या है वो गलत है, बाकी सारे सही है। बी गलत क्यों है? इसमें उत्सर्जन कम करने का दायित्व विकासशील देशों पे, विकासशील यहाँ पे दे रखा है, ये गलत है। विकासशील देशों पे जो क्या है इसको कम करने का दायित्व नहीं सौंपा गया था, इसको जो था वो था विकसित देशों पे, डेवलप्ड कंट्री है उस विकसित देशों पे जो क्या है ये जो क्या है बाहर सौंपा गया था। तो ये जो क्या है बी जो क्या है इसका आंसर निकल रहा था। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का मुख्यालय किस देश में स्थित है? ये जो है भारत में हरियाणा के गुरु, गुरुग्राम में है। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, सतत विकास लक्ष्यों के तहत विशिष्ट लक्ष्यों को कब तक प्राप्त करना है? ये जो है वो है दो हज़ार तीस, सत्रह जो क्या है इसके गोल है। पानी में फॉस-, फास्फेट और नाइट्रेट उर्वरकों के इजाफे का परिणाम होगा पोषक तत्व संवर्धन। इसका जो क्या है राइट आंसर आएगा पोषक तत्व और संवर्धन। निम्नलिखित में से कौन सा कौन सा गैसों का युग्म ग्रीन हाउस प्रभाव का मुख्य कारण है? ये है C O C O two and N O two, carbon dioxide और nitro oxide. Next question number thirty six था, निम्नलिखित में से कौन सा मापदंड मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा एकेडमिक संस्थानों के श्रेणीकरण करने के लिए दिए गए राष्ट्रीय संस्थागत रैंकिंग फ्रेमवर्क एनआईआरएफ में सम्मिलित नहीं है? तो इसका जो है यानी कि जो एनआईआरएफ जो है वो क्या है, सर्वेक्षण जो करता है, राष्ट्रीय संस्थागत रैंकिंग फ्रेमवर्क जो है ये क्या है, सर्वेक्षण करते हैं। तो इसमें जो क्या है, इस जो मतलब ये सर्वेक्षण करते हैं यानी कि या रैंकिंग करते हैं, तो उसमें जो क्या है कौन सा मापदंड जो क्या है ये नहीं अपनाता है। शोध और पेशेवर अभ्यास ये होता है, धारा धारणा दृष्टिकोण ये भी होता है, ऐतिहासिक महत्व जो है इसका कोई मतलब रोल नहीं रहता है, और आउटरीच और समावेशन। तो इसका जो राइट आंसर जो था वो था सी। पैरामीटर पूछे गए थे ये। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, निम्नलिखित में से क्या विकल्प आधारित क्रेडिट प्रणाली की विशेषता नहीं है? सीबीएसई जो हमारा वो संख्यात्मक मूल्यांकन पर बल देती है, ये जो क्या है गलत है, वो संख्यात्मक नहीं देती है, गुणात्मक जो है उस पर क्या है बल देती है। यह विद्यार्थी के अध्ययन कोर्स के चुनाव में लचीलापन प्रदान करता है, बिल्कुल लचीलापन प्रदान करता है। इनमें इसमें एक संस्थान से दूसरे संस्थान में जो क्या है वो स्थानांतरित होने में जो क्या है विद्यार्थियों को आसानी रहती है, ये भी सही है। आप विद्यार्थी जो है वो कभी भी इसको क्या है अपना कॉलेज यूनिवर्सिटी स्कूल कभी भी मतलब अपना बीच में क्या है चेंज कर सकता है। विद्यार्थियों को अपनी गति से सीखने का अवसर प्राप्त होता है, ये भी सही है। विद्यार्थी जो क्या है अपने हिसाब से क्या है विषय चुन सकता है और अपने हिसाब से जो क्या है पेपर मतलब जितने भी आपने पेपर भरने हो गए, जितने हिसाब मतलब कोई बुक से पढ़ना चाहता है उस हिसाब से, तो मतलब इस तरह का क्या है ये बिल्कुल जो है वो सही है, लेकिन ये जो है वो बिल्कुल गलत है। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, निम्न में से प्राचीन भारत का कौन सा अध्ययन केंद्र अब पाकिस्तान में है? पाकिस्तान में जो है वो आंसर की में जो क्या है वो बल भी दे रखा है। नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश के केंद्रीय विश्वविद्यालय के प्रतीक चिन्ह में नीला रंग इंगित करता है। हिमाचल प्रदेश के केंद्रीय विश्वविद्यालय के प्रतीक चिन्ह में नीला रंग इंगित करता है। केंद्रीय विश्वविद्यालय जो हमारा क्या है धर्मशाला में है, कांगड़ा में, तो उसको जो राइट आंसर है वो है शिक्षा और सशक्तिकरण। शिक्षा और सशक्तिकरण जो क्या है नीला जो रंग है वो क्या किसको इंगित करता है? शिक्षा और सशक्तिकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, वैदिक युग में वो औपचारिक समारोह या संस्कार जिसमें शिष्य अपने माता पिता के घर को गुरु के लिए छोड़ देता था कहलाता था, वो जो कहलाता था उपनयन, जिसमें क्या है शिष्य अपने माता पिता के घर को छोड़ के क्या है गुरु के लिए मतलब छोड़ देता था, यानी कि गुरुकुल में चला जाता था, वो उसको क्या बोलते थे, उपनयन संस्कार बोलते थे उसको। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, निम्नलिखित में से क्या गहन अधिगम से असंगत है? गहन अधिगम से असंगत है यानी कि सुमेलित नहीं है या उससे नहीं जुड़ा है, तो ये है तथ्यों का समरण, तथ्यों का समरण, विषय ज्ञान का अनुप्रयोग, अर्थ खोजना, तार्किक चिंतन, ये सब जो क्या है गहन चिंतन के जो क्या है तरीके हैं। निम्नलिखित में से क्या बहुसंस्कृतिकता का लाभ नहीं है? मल्टीकल्चर जो जिसको बोलते हैं, प्रमुख जातीय समूह की मान्यताओं का प्रवर्धन, तो इसका जो राइट आंसर है वो ए था। Next one is question number forty three, अभिवृत्ति परीक्षण क्या मापता है? अभिवृत्ति परीक्षण जो मापता है वो मापता है जन्मजात योग्यता और सामर्थ्य, एप्टीट्यूड टेस्ट जो होते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, निम्न में से क्या छात्रों के उच्च स्तर की सोच का आकलन करने में सहायक होगा? सूत्र का अर्थांकन करना, इसका राइट आंसर ए होगा। नेक्स्ट है छात्रों को कक्षा में गतिविधियों में भाग लेने का मौका देना। निम्नलिखित में से किस शिक्षण अधिगम उपागम की विशेषता है? ये जो है वो है लोकतांत्रिक, democratic. Question number forty six, एक मेटा विश्लेषण आपको खालिस्तान करने की अनुमति देगा। ये जो देगा वो देगा विभिन्न अध्ययन के प्रतिफलों की विविधता का अन्वेषण। बाकी जो क्या है HP SET 2019 का भी जो क्या है आपके पास, आ, आपको जो क्या है वो मेरे चैनल पे जो क्या है वो आपको पेपर मिल जाएगा, फर्स्ट पेपर भी और सेकंड पेपर भी, हमारा सब्जेक्ट जो ज्योग्राफी है वो भी मिल जाएगा। बाकी यू जी सी नेट जो है दो हज़ार अठारह, उन्नीस, बीस वो सारे जो क्या है ऑफिशियल जो पेपर है उसके जो क्या है उसके क्वेश्चन पेपर जो क्या है आपको जो है हमारे यूट्यूब चैनल पे मिल जाएगा। उसके लिए जो क्या है आप बेल आइकन जो है ज़रूर प्रेस करें। नेक्स्ट जो है वो फोर्टी सेवन, एक मेटा संप्रेक्षण आपको खालिस्तान करने की अनुमति देगा। यह है विभिन्न अध्ययनों के प्रतिफलों की विविधता का अन्वेषण। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, किसी समुदाय की संस्कृति के सभी या कुछ हिस्सों का वर्णन करने और उनका विश्लेषण करने के लिए एक गुणात्मक अनुसंधान डिजाइन को खालिस्तान कहा जाता है। ये कहा जाता है मानव जाति विज्ञान अध्ययन, यानी कि सी इसका जो क्या है वो राइट आंसर होगा। नेक्स्ट वन इज फोर्टी एट, एक पेपर विशेष में उद्धरण का अर्थ होता है। उद्धरण का जो अर्थ होता है वो किसी अन्य लेखक द्वारा दूसरे पेपर में, में उद्धृत किया जाना, किसी अन्य लेखक द्वारा दूसरे पेपर में क्या है उद्धृत किया जाना।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन घटनोत्तर अनुसंधान अभिकल्प के संदर्भ में जो है वो सही है? तो इसका जो है वो बी आएगा। यह अनुवर्ती परिणामों पर किसी स्वाभाविक प्रसंग के प्रभाव को पूर्व व्यापक जांच करता है। और लास्ट जो क्वेश्चन था हमारे पास, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, निम्नलिखित में से कौन सी शैक्षणिक शोध के तथ्यवादी उपागम से जुड़ी मान्यता नहीं है? तो इसका जो राइट आंसर जो था वो था डी, सामाजिक वास्तविकता आत्मपरक और व्यक्तिगत होती है। तो इस तरह से जो क्या है हमारा ये जो क्या है फर्स्ट पेपर एच पी सेट का जो क्या है वो पूछा गया था 2020 में। तो दोस्तों वीडियो पसंद आएगा ज़रूर वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसका फ़ायदा पहुँच सके। साथ ही साथ अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो में जो है आप सेकंड जो पेपर है वो हमारा सब्जेक्ट जो ज्योग्राफी है उसके भी जो क्या है मैं आपको वीडियो लेके आऊँगा। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके रखेंगे और जो क्या है घंटी बटन ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाले प्रत्येक वीडियो का जो नोटिफिकेशन है वो आपको सबसे पहले आपके यूट्यूब चैनल पर मिल सके। आज की इस वीडियो में इस बस इतना ही। नमस्कार।